हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel AK classes Jaipur में। दोस्तों, हम आपके लिए लाए हैं CET मॉडल पेपर, जो आपकी CET एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो यह क्लास आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए क्लास को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन राजस्थान के प्रसिद्ध गायक हैं? ऑप्शन ऑप्शन एक है तुलसीदास, ऑप्शन नंबर दो है जुबीन गर्ग, ऑप्शन नंबर तीन है सुंदर राजन और ऑप्शन नंबर फोर है मामे खान। तो निम्न में कौन राजस्थान के प्रसिद्ध गायक हैं? तो आंसर हो जाएगा मामे खान। मामे खान राजस्थान के प्रसिद्ध गायक हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसे बागड़ की मीरा कहा जाता है? ऑप्शन एक मीराबाई, ऑप्शन नंबर दो गबरीबाई, ऑप्शन नंबर तीन कोयल बाई और ऑप्शन नंबर चार काली बाई। तो बागड़ की मीरा किसे कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा गबरी बाई को बागड़ की मीरा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, जोधपुर किले में पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय की स्थापना किसने की? ऑप्शन है जसवंत सिंह, तख्त सिंह, मान सिंह, अजीत सिंह। तो जोधपुर किले में पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय की स्थापना मानसिंह के द्वारा की गई। किसने की? मानसिंह के द्वारा की गई। अगला क्वेश्चन है हमारा, सौ टापुओं का क्षेत्र किसे कहा जाता है? ऑप्शन है डूंगरपुर, बांसवाड़ा, जालौर और उदयपुर। तो सौ टापुओं का क्षेत्र किसे कहा जाता है? बांसवाड़ा को सौ टापुओं का क्षेत्र कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, राजस्थानी रामायण का रचनाकार किसे माना जाता है? ऑप्शन है सहजोबाई, समर्थन दास मनीषी, समय सुंदर, सीताराम केसरिया। तो राजस्थानी रामायण का रचनाकार समय सुंदर दास जी को माना जाता है। किन्हें? समय सुंदर को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, तोराबाटी है, तो तोराबाटी किस बोली की उपबोली है? ऑप्शन है ढूंढाड़ी, मेवाड़ी, मारवाड़ी और हाड़ौती। तो आंसर हो जाएगा ढूंढाड़ी भाषा की उपबोली है तोराबाटी। अगला क्वेश्चन है हमारा, रात्रि पर जागरण करना क्या कहलाता है? ऑप्शन है अस्कनो, आवा, ओजको, आबू।
तो रात्रि पर जागरण करना ओजो को कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गरासिया जनजाति मुख्य रूप से किस जिले में पाई जाती है? ऑप्शन है बारा, सिरोही, जोधपुर और अलवर। तो गरासिया जनजाति मुख्य रूप से सिरोही जिले में पाई जाती है। कौन से जिले में? सिरोही जिले में। गरासिया जनजाति का नृत्य है बालर। कौन सा नृत्य है? बालर नृत्य। अगला क्वेश्चन है, रमजोल आभूषण शरीर के किस भाग में पहना जाता है? ऑप्शन है कमर, नाक, पैर और अंगुली। तो रमजोल आभूषण शरीर के किस भाग में पहना जाता है? ऑप्शन हो जाएगा पैर में। किस भाग में? पैर में रमझोल आभूषण पहना जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, धीगा गणगौर किस शहर की प्रसिद्ध है? ऑप्शन है अजमेर, झालावाड़, कोटा, उदयपुर। तो धींगा गणगौर उदयपुर की प्रसिद्ध है। कहाँ की? उदयपुर की प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कल्याण जी का मेला कहाँ आयोजित होता है? ऑप्शन है जयपुर, डिग्गी, आमेर, फालना। तो कल्याण जी का मेला डिग्गी में आयोजित होता है। कहाँ पर? डिग्गी में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जोधपुर के राठौड़ों की देवी जिसकी अठारह भुजाएं हैं, तो कौन सी देवी है? ऑप्शन है शीतला माता, आबरी माता, सकराई माता और नागनेची माता। तो जोधपुर के राठौड़ों की देवी जिसकी अठारह भुजाएं हैं वो है नागनेची माता। कौन सी माता? नागनेची माता। अगला क्वेश्चन है, कामड़िया पंथ के प्रवर्तक हैं? ऑप्शन है रामदेव जी, तेजा जी, गोगा जी और देवनारायण जी। तो कामड़िया पंथ के प्रवर्तक हैं Ramdev ji. Option number A यहाँ पर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, दासी मत का संबंध किससे है? ऑप्शन है मीरा, गबरीबाई, दयाबाई और रामदास जी। तो दासी मत का संबंध मीरा बाई से है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट होगा।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा नृत्य सहरिया जनजाति द्वारा नहीं किया जाता? ऑप्शन है झेला नृत्य, द्विचक्री नृत्य, शिकारी नृत्य और बिछवा नृत्य। तो सहरिया जनजाति द्वारा नहीं किया जाता तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा द्विचक्री नृत्य सहरिया जनजाति के द्वारा नहीं किया जाता। अगला क्वेश्चन है, किस त्योहार पर घूमर नृत्य का आयोजन होता है? ऑप्शन है दशहरा, गणगौर, तीज और दीपावली। तो किस त्योहार पर घूमर नृत्य का आयोजन होता है? तो गणगौर पर घूमर नृत्य का आयोजन होता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ओल्यू राजस्थानी लोक जीवन के किस अवसर से संबंधित है? ऑप्शन है पुत्र जन्म उत्सव गीत, बारात की आगवानी का गीत, होली पर किया जाने वाला लोक नृत्य और पुत्री विवाह का विदाई गीत। तो ओलू राजस्थानी लोक जीवन के किस अवसर से संबंधित है? तो आंसर हो जाएगा पुत्री के विवाह का विदाई गीत है। क्या है? ओल्लू। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, मोती भारत किस जिले के पारंपरिक कढ़ाई का नाम है? ऑप्शन है पाली, जालौर, बूंदी, सीकर। तो मोती भारत किस जिले की पारंपरिक कढ़ाई का नाम है? तो ये जालौर जिले की पारंपरिक कढ़ाई का नाम है Moti Bharat. Option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बाड़मेर ब्लॉक मुद्रित कपड़े का एक और नाम क्या है? ऑप्शन है अजरक प्रिंट, टोकरी बुनाई, जीप या इनमें से कोई नहीं। तो बाड़मेर ब्लॉक मुद्रित कपड़े का एक और अन्य नाम क्या है? अजरक प्रिंट है। क्या नाम है? Ajrakh print. Option number A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, चामंड चित्र शैली किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई? ऑप्शन है सांगा, अमर सिंह द्वितीय, राणा प्रताप और राणा पुंजा। तो चामंड चित्र शैली राणा प्रताप के शासनकाल में प्रारंभ हुई। इस क्वेश्चन का answer option number C correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नथमल की हवेली स्थित है। ऑप्शन है बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, चित्तौड़गढ़। तो नथमल की हवेली स्थित है कहाँ पर? जैसलमेर में स्थित है नथमल की हवेली। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, किराडू का सोमेश्वर मंदिर है। ऑप्शन है सोलंकी शैली का, भूमिज शैली का, गुर्जर प्रतिहार शैली का और राठौड़ शैली का। तो किराडू के सोमेश्वर मंदिर हैं वो हैं गुर्जर प्रतिहार शैली के। किसके हैं? गुर्जर प्रतिहार शैली के। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, जूनागढ़ किले का पुराना नाम क्या है? ऑप्शन है चिंतामणि, लालगढ़ का किला, करणचंद किला और तारागढ़ किला। तो जूनागढ़ किले का पुराना नाम है, आंसर हो जाएगा चिंतामणि है। जूनागढ़ किले का पुराना नाम चिंतामणि है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, सर बी टी कृष्णमाचारी किस राज्य के दीवान थे? ऑप्शन है मेवाड़, जोधपुर, जयपुर और जैसलमेर। तो सर बी टी कृष्णमाचारी जयपुर राज्य के दीवान थे। किस राज्य के? जयपुर राज्य के दीवान थे। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सीकर आंदोलन की उल्लेखनीय महिला नेता कौन थी? ऑप्शन है धापी दादी, किशोरी देवी, जानकी देवी बजाज और अंजना देवी चौधरी। तो सीकर आंदोलन की उल्लेखनीय महिला नेता किशोरी देवी थी। कौन थी? Kishori Devi. Option number B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, करौली प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन है त्रिलोकचंद्र माथुर, मीठालाल व्यास, जवाहरलाल नेहरू, बलवंत सिंह मेहता। तो आंसर हो जाएगा त्रिलोकचंद्र माथुर। त्रिलोकचंद्र माथुर के द्वारा करौली प्रजामंडल की स्थापना की गई। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जैसलमेर राज्य की गुंडा शासन पुस्तक किसने लिखी? ऑप्शन ए Samarthan Das, Sitaram Lalas, doctor Sutindra, Sagarmal Gopa. तो जैसलमेर राज्य की गुंडा शासन पुस्तक सागरमल गोपा के द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, स्वामी दयानंद सरस्वती का निर्माण कहाँ हुआ?
ऑप्शन है टंकारा, अजमेर, जोधपुर और मुंबई। तो स्वामी दयानंद सरस्वती का निर्माण अजमेर में हुआ था। कहाँ पर? अजमेर में। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, क्रांति के समय झालावाड़ का शासक कौन था? ऑप्शन है उदय सिंह, लक्ष्मण सिंह, पृथ्वी सिंह और रंजीत सिंह। तो क्रांति सिंह के समय झालावाड़ के शासक पृथ्वी सिंह थे। कौन थे? Prithvi Singh. Option number C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला एंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा, चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा किसने दिया था? ऑप्शन है नसीराबाद के सैनिकों ने, मेरठ के सैनिकों ने, नीमच के सैनिकों ने और एरनपुरा के सैनिकों ने। तो चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा एरनपुरा सैनिक छावनी के सैनिकों के द्वारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके साथियों, उम्मीद करते हैं कि आपको यह क्लास बहुत ही पसंद आई होगी। यदि क्लास पसंद आई हो तो क्लास को लाइक करें, चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।